आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ आटे का सुपर टेस्टी नाश्ता, जो खा के तो मज़ा ही आ जाने वाला है आज। तो चलिए देर किस बात की।
मैंने लिया यहाँ पे गेहूँ का आटा दो कटोरी दो लोगों के लिए मैं बना रही हूँ। यहाँ पे मैंने डाला है एक चम्मच बेसन। आप बेसन स्किप भी कर सकते हैं। बेसन से क्या होता है, सॉफ्ट डो बनता है, इसलिए मैंने इसमें एक चम्मच बेसन डाला। एंड यहाँ पे दो बड़ी चम्मच में देसी घी डाला। देसी घी के बदले आप इसमें ऑयल भी डाल सकते हैं। सर्दियों का सीजन इसलिए मैंने थोड़ा सा इसमें अजवाइन क्रश करके डाल दिया। नमक डाल के मैंने इसमें अच्छी तरह से एक सॉफ्ट सा डो बना लिया। एंड इसको मैंने लगभग 10 मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए छोड़ दिया। एंड यहाँ पे करते हैं दूसरी तैयारी, फिलिंग की तैयारी। तो यहाँ तो यहाँ पे मैंने लिया है तीन मीडियम साइज़ के आलू। तो इसको कच्चे आलू हैं सभी को अच्छी तरह से एक मोटे वाले ग्रेडर से ग्रेड करें, इससे क्या अच्छा होता है। सो कोशिश करें पतले वाले से नहीं, मोटे वाले से इसको मैं अच्छी तरह से इसका धो के इसका सारा जो स्टार्च होता है अच्छी तरह से मैंने यहाँ धो के निकाल लिया। आप देख ही सकते हैं पानी का मैंने एक बूंद भी इसमें नहीं छोड़ा है। सो इस चलते हैं दूसरे प्रोसेस की ओर। तो यहाँ पे मैंने कढ़ाई में सरसों ऑयल डाला, जीरा डाला एंड यहाँ पे जो मैंने कट करके जो लंबे आकार के प्याज रखे थे वो मैंने डाले। लगभग दो से तीन मिनट मैंने इसको पकाया सुनहरा होने तक। एंड यहाँ पे जो कद्दूकस करके जो मैंने आलू रखा था वो मैंने डाल दिया। लगभग चार से पाँच मिनट तक मैंने इसको लो टू मीडियम फ्लेम पे पकाया एंड इसके साथ जब ये पक गया देख ही सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने हरी मिर्च जो कट करके रखी थी और अदरक वो मैंने डाल दिया। यहाँ पे थोड़ा सा मैंने लाल मिर्च पाउडर, जीरा पाउडर भुना हुआ एंड थोड़ा सा मैंने हल्दी और स्वाद अनुसार इसमें मैंने नमक डाला है। तो इसको जब सारे मसाले जब अच्छी तरह से भुन चुके थे तो मैंने थोड़ा सा इसमें चाट मसाला, थोड़ा सा गरम मसाला डाल के यहाँ पे मैंने प्लेट में निकाल लिया थोड़ी देर ठंडा होने के लिए। एंड यहाँ पे मैंने जो आटा पहले से लगा के रखा अच्छी तरह से मैंने फिर से मिला लिया। एंड यहाँ पे एक पेड़ा मैंने ले लिया है और रोटी थोड़ा सा रोटी टाइप का ही बनाया थोड़ा सा, लेकिन बड़े साइज़ का। सो, एक रोटी मैंने यहाँ पे बेल के रखा एंड दूसरा मैंने बेल के पहले से ही रखा है। तो यहाँ पे मैंने यहाँ पे फिलिंग डाल के रख दी इस पे। इसके ऊपर मैं चिपकाऊँगी दूसरी रोटी जो मैंने पहले से ही बना के रखी है। सो, हाथों की मदद से आप थोड़ा सा प्रेस कर दे इस टाइप से एंड यहाँ पे एक कटोरे या फिर कुछ भी आपके पास इस टाइप का इसको अच्छी तरह से इसे कट कर लें। इससे क्या आसानी होती है, आप इसको छान सकते हैं। मेरे घर में सभी तवे पे खाते, छना हुआ बिल्कुल भी नहीं खाते, इसलिए मैंने यहाँ पे थोड़ा सा ऑयल मैंने कर दिया, लगा दिया है तवे पर और इसको अच्छी तरह से मैं पकाऊँगी। बहुत अमेजिंग स्वाद आता है। आप मेरे टाइप से एक बार ज़रूर से बना के आप ट्राई करें, बहुत ही अमेजिंग स्वाद, बहुत ही लाजवाब। आप दोबारा बना के ज़रूर से खाओगे। सो मैं आपको दूसरी रोटी इस टाइप से फिर एक बना के दिखा देती हूँ। तो रोटी यहाँ पे देखिए ना ज़्यादा मोटी है ना ज़्यादा पतली, तो मैंने यहाँ पे फिलिंग डाल के और दूसरी रोटी भी साइड में मैंने बेल के पहले से ही रखी। तो यहाँ पे देखिए इस टाइप से आपको करना है, हाथों से प्रेस करते हुए आप कोई भी कटोरी के मदद से इसको कट कर सकते हैं। आप इसको छान के भी खा सकते हैं। मैं तवे बना रही क्योंकि मेरे घर तवे पे सभी खाते हैं, इसलिए तवे की रोटी ही खाते हैं। छना हुआ बहुत कम ही हम लोग खाते हैं। आप सोच रहे हैं कि ऑयल इसमें बहुत ज़्यादा है, तो बिल्कुल ऑयल नहीं है, बहुत कम ऑयल में यहाँ पे मैं बना रही हूँ।
तो अगर आपको आज की मेरी ये recipe अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें बेल आइकन के साथ, और लाइक कीजिएगा और फैमिली और फ्रेंड में मेरी ये recipe जरूर शेयर कीजिएगा और कमेंट करके बताइएगा कि आज की recipe आपको कैसी लगी। तो यहाँ
सारे पराठे बन चुके थे तो मैं यहाँ गर्मा गर्म सर्व कर रही हूँ अचार और थोड़े से देखने में लुक अच्छा लगे तो इसलिए मैंने थोड़ा सा यहाँ प्याज और गाजर और साथ में मैंने लिया था दही, जो बहुत ही अच्छा लगा खाने में। एंड आप बच्चों को टिफिन में भी दे सकते हैं। मैंने बनाया था डिनर में, मेरे हस्बैंड को बहुत ज़्यादा पसंद आया। सो आप एक बार अपने मेरे तरीके से अपने घर में सभी को जरूर से खिलाइएगा। आलू पराठा से बहुत ही अच्छा स्वाद आता है। मैं आपको थोड़ा सा इसको तोड़ के दिखा देती हूँ। फुल यहाँ पे फीलिंग इसकी पूरी भरी हुई है, थोड़ा सा भी खाली नहीं है, मैं आपको दिखा देती हूँ। और बहुत ही अमेजिंग इसका स्वाद आता है आलू पराठा से, तो बहुत ही अमेजिंग। आप लोग लोग जरूर एक बार ट्राई कीजिएगा। ये recipe आपके घर वाले को बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। तो चलिए मिलती हूँ नेक्स्ट recipe के साथ, तब तक के लिए बाय बाय। और ऐसे ही प्यार और सपोर्ट बना के रखिए। मिल।